Madhya Pradesh के Singrauli के FCI godown में रखा करीब साढ़े चार करोड़ रुपए का अनाज अफसरों की लापरवाही के कारण सड़ चुका है। वहीं अफसर खराब बोरियों के राशन को सही बोरियों में भरकर माल भेज रहे हैं। वहीं बीपीएल कार्ड धारक खराब गेहूं चावल खरीदने को मजबूर हैं। छब्बीस हजार क्विंटल धान और हजारों क्विंटल गेहूं खराब हो गया। इतनी भारी तादाद में अनाज सड़ जाने पर किसानों में भी आक्रोश है। किसानों का कहना है कि सरकारी अफसरों की लापरवाही और चावल मिल मालिकों से साठगांठ होने की वजह से समय से धान का उठाव नहीं हुआ। वहीं गेहूं के का भी ढंग से रखरखाव नहीं हुआ, जिससे करोड़ों का अनाज सड़ गया। वहीं गोदाम अधिकारी किसी भी प्रकार के नुकसान की बात से इनकार कर रहे हैं।